आप लोग का बहुत बहुत स्वागत है gk Ocean यूट्यूब चैनल पर। I welcome you all to GK Ocean YouTube channel. और आज के इस पर्टिकुलर वीडियो सेशन में हम लोग रीजनिंग सीरीज़ को आगे बढ़ाते हुए कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को डिस्कस करने वाले हैं जो कि आपके आने वाले एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। और ये क्वेश्चन ऐसे हैं जो कि पहले के एग्जाम में पूछे भी गए हैं। अगर आप चाहें तो व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं और टेलीग्राम चैनल से जुड़ सकते हैं जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। तो चलिए हम लोग अपना आज का पहला डिस्कशन, पहला क्वेश्चन को डिस्कस करते हैं। क्वेश्चन है, the number in the following figure follow a pattern, which number would replace the question mark. निम्नलिखित आकृति में संख्याएं एक प्रवृत्ति का पालन कर रही हैं, प्रश्न चिन्ह की जगह पर कौन सी संख्या लेगी। ठीक है, आप जैसा कि यहाँ पे देख रहे हैं वन टू थ्री, यहाँ तीन डायग्राम या तीन फिगर दे रखे हैं, तीन आकृति दे रखी है। यहाँ पे जो क्वेश्चन मार्क है इसमें आपको बताना है कि यहाँ पे क्या आएगा। आपके सामने चार ऑप्शन दे रखे हैं। इस तरह के क्वेश्चन मैंने आपसे कई बार डिस्कस किए हैं, आप लोग चाहें तो उन वीडियो को भी देख लीजिएगा, प्लेलिस्ट बनी हुई है और कुछ इंपॉर्टेंट वीडियोस का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी है। सबसे पहले हम लोग पहला वाला देखते हैं कि यहाँ पे ऐसा क्या किया गया इन नंबरों के साथ कि यहाँ पे 192 आ गया है और फिर उसी पैटर्न को हम लोग नेक्स्ट वाले फिगर में फॉलो कराएंगे। अगर वो पैटर्न हमारा सही हो जाता है तो हम लोग उसी के अकॉर्डिंग नेक्स्ट को अपने क्वेश्चन को सॉल्व कर लेंगे। ठीक है, तो देखते हैं क्या दे रखा है। देखिए यहाँ पे दे रखा है one three six four and seven. अब देखिए मैं आपको सीधे बता देती हूँ। देखो इस देखिए इस तरह के क्वेश्चन में आपको ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करने की ज़रूरत होती है, उसके बाद आपको ज़्यादा समय नहीं लगेगा इस तरह के क्वेश्चन को करने के लिए। देखिए अगर हम लोग यहाँ पे सिक्स का स्क्वायर कर देते हैं, सिक्स का स्क्वायर कर देते हैं, उसके बाद यहाँ पे दे रखा है फोर, फोर का स्क्वायर कर देते हैं, ठीक है, उसके बाद यहाँ दे रखा है सेवन, सेवन का स्क्वायर कर देते हैं और नाइन का स्क्वायर कर देते हैं। देन यहाँ पे लास्ट में वन दे रखा है, वन का स्क्वायर कर देते हैं और यहाँ पे थ्री भी दे रखा है, थ्री का भी स्क्वायर कर देते हैं। और स्क्वायर से ही काम नहीं चलेगा, हम लोग इसको स्क्वायर करने के बाद इनको आपस में हम लोग प्लस कर देते हैं, ठीक है, प्लस कर देते हैं। तो सिक्स का स्क्वायर करने पे हमारा आएगा थर्टी सिक्स, ठीक है, थर्टी सिक्स। उसके बाद फोर का करने पर सिक्सटीन, सेवन का करने पर फोर्टी नाइन, देन नाइन का करने पर एटी वन, देन वन का स्क्वायर तो वन ही होगा, एंड थ्री का स्क्वायर करने पर आएगा हमारा नाइन। जब इनको हम लोग प्लस करते हैं तो हमारा आ जाता है वन नाइन्टी टू, ठीक है। अब हम लोग ये पैटर्न आगे के फिगर में चेक करते हैं, ठीक है। यहाँ पे दे रखा है एट, एट का स्क्वायर कर देते हैं, टू का स्क्वायर कर देते हैं, सेवन का स्क्वायर कर देते हैं, थ्री का स्क्वायर कर देते हैं, नाइन का स्क्वायर कर देते हैं, फाइव का स्क्वायर कर देते हैं और फिर हम क्या करते हैं इनको कर देते हैं प्लस, ठीक है, प्लस कर देते हैं। तो टू का स्क्वायर यहाँ पे फोर आएगा, ठीक है, यहाँ पे लिख देती हूँ फोर। उसके बाद सेवन का स्क्वायर फोर्टी नाइन, उसके बाद यहाँ पे थ्री का स्क्वायर, सबका स्क्वायर करने पर हम लोग प्लस करते हैं तो हमारा आ जाता है टू थर्टी टू। अब इसी पैटर्न पे हम लोग अपना क्वेश्चन सॉल्व कर लेंगे, यानी कि थ्री का स्क्वायर, फाइव का स्क्वायर, सेवन का स्क्वायर, नाइन का स्क्वायर, फोर का स्क्वायर एंड देन सिक्स का स्क्वायर, ठीक है। तो इनको जब हम लोग आपस में प्लस करेंगे स्क्वायर करने पर तो हमारा आ जाएगा टू वन सिक्स, जो कि हमारा ऑप्शन सी में साफ साफ दिख रहा है, ठीक है। Twenty five, forty nine, eighty one, sixteen, thirty six and nine, इन सबको प्लस करने पे हमारा आंसर आ जाता है two one six, which is given in option C, ठीक है। आई होप ये क्वेश्चन आपको समझ में आ गया हो। अगर वीडियो आपके लिए हेल्पफुल हो और लगे कि क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट है, वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और ये ध्यान दीजिएगा, ये क्वेश्चन पूछा गया है आरआरबी का जो एक बार एग्जाम हुआ था उसमें। इसके अलावा इस तरह के क्वेश्चन आपको पता है कि रीजनिंग के सेक्शन में पूछे जाते हैं। इसी तरह से एक और क्वेश्चन हम लोग सॉल्व करते हैं, what number should come in the fourth square. There is four square given, one two three four. आपको बताना है कि यहाँ पर क्या आएगा, ठीक है। दिए गए चौथे खाने में कौन सी संख्या होगी। सबसे पहले हमको इसको कैसे सॉल्व करना है ध्यान दीजिएगा। हम लोग क्या करते हैं, देखिए सब क्वेश्चन में अलग अलग पैटर्न फॉलो होता है। ऐसा नहीं कि जैसा कि मैंने आपको पहले वाले में बता दिया उसी तरह यहाँ पे आ जाएगा, ऐसा नहीं होगा। इसमें आपको कुछ और अपना दिमाग लगाना होगा। फिलहाल कैसे किया गया मैं आपको बता देती हूँ। देखिए अगर यहाँ पे दे रखा है सिक्स और सेवन, ये है सिक्स और ये है सेवन, ठीक है, और यहाँ पे दे रखा है फाइव एंड थ्री, ठीक है। अब हम लोग क्या करते हैं, सिक्स और सेवन का मल्टीप्लाई कर देते हैं, सिक्स और सेवन का मल्टीप्लाई कर देते हैं, सिक्स इंटू सेवन, देन हम लोग माइनस कर देते हैं, क्या माइनस कर देते हैं, फाइव इंटू थ्री को, फाइव इंटू थ्री को, यानी कि जब हम लोग ने इसका इसका मल्टीप्लाई किया और इसका पहले सिक्स सेवन का मल्टीप्लाई किया तो हमारा आ जाएगा फोर्टी टू, फोर्टी टू में माइनस कर देंगे फाइव एंड थ्री का फिफ्टीन, तो हमारा आंसर क्या आ जाएगा, हमारा आंसर आ जाएगा ट्वेंटी सेवन, ठीक है। यानी कि इस वाले क्वेश्चन में हमने पैटर्न क्या फॉलो कराया है कि इस वाले को इस वाले से मल्टीप्लाई करके जो हमारा आंसर आएगा उसको उसमें माइनस कर देंगे हम लोग इनका इनका मल्टीप्लिकेशन, फिर हमारा आ जाएगा ट्वेंटी सेवन। फिलहाल इसी तरह हम लोग चेक करते हैं क्या हमारा नेक्स्ट वाले फिगर में ये पैटर्न फॉलो हो रहा है या नहीं हो रहा है। यानी कि पहले हमको क्या करना है, नाइन और सेवन का मल्टीप्लाई करना है, तो नाइन और सेवन का मल्टीप्लाई आपको पता है क्या होता है, ये होता है सिक्सटी थ्री। उसके बाद फाइव एंड फोर का मल्टीप्लाई होता है फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी, और फिर इनको हम लोग माइनस कर देते हैं। जब हम लोग माइनस कर देंगे तो हमारा जाएगा फोर्टी थ्री, जो कि आपको यहाँ पे दिख रहा है। सेम पैटर्न पे हमारा आंसर यहाँ पे भी आ जा रहा है। अब हम लोग करते हैं नाइन और थ्री का मल्टीप्लाई, ठीक है। नाइन और थ्री का मल्टीप्लाई करने पर हमारा आ जाता है ट्वेंटी सेवन, ट्वेंटी सेवन में माइनस कर देंगे हम लोग वन इंटू थ्री का, ठीक है, तो वन इंटू थ्री आ जाता है हमारा थ्री, यानी कि ट्वेंटी सेवन माइनस थ्री तो हमारा आ जाएगा ट्वेंटी फोर। यानी कि हमारा पैटर्न हमें समझ में आ गया क्या करना है कि इसका मल्टीप्लाई, इसका माइनस, देन इसका, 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 इसी तरह हम लोग करेंगे। सेवन को एट से मल्टीप्लाई करेंगे, सेवन एट ज़ा, सेवन एट ज़ा हमारा होता है फिफ्टी सिक्स, और उसके बाद सिक्स को थ्री से करेंगे एटीन, ठीक है। तो हम लोग फिफ्टी सिक्स में से एटीन माइनस करेंगे तो हमारा आ जाएगा थर्टी एट। तो यहाँ पे हमारा क्या आएगा आंसर थर्टी एट, जो कि हमारा किस ऑप्शन में दिख रहा है, हमारा ऑप्शन डी में दिख रहा है। I hope ये क्वेश्चन भी आपको बहुत ही अच्छे से समझ में आ गया होगा। हम लोग अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। वीडियो को आप लोग लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा, आप लोग के लिए बहुत मेहनत की जा रही है, ठीक है। तो आप लोग लाइक तो कर ही सकते हैं, और अगर आपको लगे कि ये शेयर के लायक है तो शेयर भी करिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। क्वेश्चन क्या दे रखा है, select the option that will correctly fit in the blank space of the following figure. उस विकल्प का चयन करें जो निम्नलिखित चित्र के रिक्त स्थान के लिए उपयुक्त है। फिलहाल हम लोग केवल क्वेश्चन पर ध्यान देते हैं। अभी यहाँ पर आपको बताना है कि इन चारों में से क्या होगा। देखिए ये बहुत ही आसान क्वेश्चन है, इसका आंसर आप लोग कमेंट सेक्शन में दीजिए। बहुत ही आसान क्वेश्चन है, आप लोग देख कर इसका आंसर निकाल सकते हैं कि क्या होगा, ठीक है। बहुत बहुत ज़्यादा ईजी है। चलिए मैं आपके लिए और आसान कर देती हूँ, मैं आपको यहाँ से दो ऑप्शन एलिमिनेट कर देती हूँ, ठीक है। चलिए ये दोनों ऑप्शन नहीं होगा, ये पहला होगा या बी होगा, दोनों में से एक सही होगा। आप इसका कमेंट सेक्शन में आंसर ज़रूर दीजिएगा, और मैं आप सभी से कहूँगी जो भी इस वीडियो को देख रहा है इसका आंसर ज़रूर दें, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कोडिंग डिकोडिंग से। यदि किसी कूट भाषा में, किसी कोडिंग में कैपिटल को कैपाटिला यानी कि C P A T I L A लिखा जाता है, और उसी कोड भाषा में पर्सन्स को क्या लिखा जाएगा, कैसे लिखा जाएगा। देख कोडिंग डिकोडिंग के क्वेश्चन में सबसे पहले आपको देखना होता है कि क्या कोड फॉलो कर रहा है, उसी के अकॉर्डिंग हम लोग अपना आंसर निकाल लेते हैं। तो यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, लिखा है C A P I T A L यानी कि कैपिटल, ठीक है। तो ऐसा क्या किया गया कि ये C P A T I L A हो गया है। सबसे पहले सी की जगह तो सी ही है, ठीक है। फिर ध्यान दीजिएगा यहाँ पे ए पी है, यहाँ पे पी ए है, यानी कि जस्ट इन दोनों को आपस में बदल दिया गया है। तो यहाँ पे आ गया है पी ए। उसी के बाद यहाँ पे I T है, यहाँ पे टी आई है, तो सेम फिर यहाँ पे भी बदल दिया गया आपस में, तो यहाँ पे आ गया हमारा टी आई। उसके बाद यहाँ पे एल ए है, यहाँ पे ओरिजिनल वाले हमारा ए एल है, जो कोडिंग में करे गया है एल ए है, यानी कि क्या किया गया, पहले वाले अक्षर को तो सेम लिख दिया गया एज इट इज़, बाद में जो दो दो का पेयर है उनके जो है आपस में अक्षरों को बदल दिया गया है, ठीक है। तो यहाँ पे हो गया C P A T I L A. अब इसी पैटर्न पे हम लोग अपना इस आंसर को निकाल लेंगे। तो क्या करना है, पहला वाला तो सेम था तो सेम एज इट इज़ यहाँ पे हम लोग लिख लेंगे। उसके बाद ई आर है तो ई आर है तो हम लोग इसको क्या लिख देंगे, आर ई लिख देंगे। उसके बाद यहाँ पे क्या है, एस ओ है तो हमारा क्या आ जाएगा, ओ एस हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद एन एस है तो हमारा एस एन हो जाएगा, यानी कि हमारा क्या आया, हमारा आया P R E O S S N. तो ये किस ऑप्शन में आपको दिख रहा है, P R E, P R E O S, P R E O S, यानी कि ऑप्शन डी में हमारा ये दिख रहा है। कुछ नहीं करना है, बस पहले वाले अक्षर को सेम रखना है, बाकी का जो दो दो पेयर है उनके अक्षरों को आपस में बदल देना है। आई होप ये क्वेश्चन आपको बहुत अच्छे समझ में आ गया होगा। अब हम लोग अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। सेम कोडिंग डिकोडिंग का है। यदि किसी कूट भाषा में कोडिंग में गेव को एट टू थ्री सेवन लिखा जाता है तो बैट को नाइन टू फोर लिखा जाता है, तो गेट को कैसे लिखा जाएगा। देखिए इस तरह के क्वेश्चन को सॉल्व करना है। देखिए कुछ कोडिंग में होते हैं कि हम लोग अक्षरों को उनके वन टू थ्री फोर के कोड में लिखते हैं, और कुछ ऐसे होते हैं कि सेम जैसा दिया होता है उनके अक्षर के स्थान पे कौन सा जो है नंबर है उसके अकॉर्डिंग हम लोग आंसर निकाल लेते हैं। सबसे पहले हम लोग देखते हैं, देखिए यहाँ पे जी की वैल्यू एट है, तो हम लोग चेक करते हैं क्या जी की वैल्यू एट। चलिए हम लोग पहले यहाँ पे लिख लेते हैं जी की वैल्यू यहाँ पे हमारी आ गई एट, ठीक है। यहाँ पे दे रखा है ए, ए की वैल्यू टू है, चेक करते हैं। देखिए यहाँ पे भी ए है, यहाँ पे ए की वैल्यू टू है, यानी कि ए की वैल्यू यहाँ पे हमारी टू दे रखी है, ठीक है। उसके बाद वी है, वी तो हमारी कोई ज़रूरत नहीं है, हमें जी ए चाहिए और फिर टी चाहिए। देखिए यहाँ पे टी की वैल्यू क्या है, टी की वैल्यू यहाँ पर फोर है, टी की वैल्यू यहाँ पर क्या है हमारी फोर है, और ई की वैल्यू क्या है, ई की वैल्यू देखिए यहाँ पे है सेवन, तो ई की वैल्यू हमारी यहाँ पे क्या है सेवन। सिंपल जो अक्षर के सामने दे रखा कोड उसी के अकॉर्डिंग इस तरह के क्वेश्चन करते हैं। दो तरह से किया जा सकता है, एक जो दिया रहता है उसमें वन टू थ्री फोर के फॉर्म में होता है, और एक होता है यहाँ पे जो दे रखा है उसी के अकॉर्डिंग हम लोग कर लेते हैं। देखिए पहले वाले में क्या होता है, जैसे कि ए बी है तो ए का कोड आपको पता है वन होता है, बी का होता है टू, मगर कुछ ऐसे क्वेश्चन आते हैं जिसमें वो वाला पैटर्न हम लोग नहीं फॉलो कर रहे थे, ए का कोड ए है, बी का कोड टू है, इसमें हम लोग अकॉर्डिंग टू दिस जाते हैं, ठीक है। तो मैंने आपको बताया जी का कोड यहाँ पे हमारा आ गया एट, ए का कोड आ गया हमारा टू, टी का कोड आ गया हमारा फोर, और ई का कोड हमारा क्या आ गया, ई की जगह पे यहाँ पे क्या है सेवन, तो सेवन। अब देखिए हमें गेट की वैल्यू निकालनी, तो हमारे आंसर क्या आएगा एट टू फोर सेवन, जो कि हमारा किस ऑप्शन में दिख रहा है, ऑप्शन नंबर सी में दिख रहा है। आई होप ये क्वेश्चन आपको बहुत अच्छे समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम लोग आते हैं। क्वेश्चन है, दिए गए विकल्पों में से संबंधित संख्या को चुनिए। सिक्स एनालॉजी है, देखिए सिक्स का ट्वेंटी वन है तो थ्री का यहाँ पे क्या होगा। देखिए आप लोग ऐसा मत करिएगा कि हम लोग करते हैं सिक्स को हम लोग थ्री से मल्टीप्लाई कर दिया फिर थ्री हो गया, यानी कि सिक्स थ्री ज़ा एटीन, एटीन में हम लोग थ्री प्लस कर दिए तो हमारा आ गया ट्वेंटी वन। सेम इसी तरह हम लोग करेंगे, थ्री को हम लोग जो है थ्री से मल्टीप्लाई कर देंगे, फिर थ्री प्लस कर देंगे तो तीन तरीका नौ, नौ दूनी नौ प्लस तीन बारह, बट यहाँ बारह किसी ऑप्शन में नहीं है तो इस तरह भी नहीं होगा। अगर हम लोग चाहें तो इस तरह कर दें कि छः को हम लोग पाँच से मल्टीप्लाई कर दें, थर्टी आ गया, थर्टी में से हम लोग नाइन माइनस कर देंगे तो ट्वेंटी वन आ जाएगा। मगर देखिए अगर हम लोग इसके साथ करते हैं यानी कि तीन को हम लोग अगर पाँच से मल्टीप्लाई करते हैं, फिर माइनस नौ करते हैं तो पंद्रह माइनस नौ हमारा जो है ऑप्शन में यहाँ पे नहीं दिख रहा है। इस तरह के क्वेश्चन को हम लोग दूसरी तरह से भी करेंगे। कैसे करेंगे? अगर देखिए छः में हम लोग अगर पंद्रह को ऐड कर देते हैं तो हमारा क्या आता है? इक्कीस। उसी तरह हम लोग थ्री में अगर हम लोग पंद्रह को ऐड कर देते हैं तो हमारा क्या आ जाएगा? अट्ठारह। इस तरह से इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। यानी कि छः में हमने पंद्रह ऐड किया तो हमारा आ गया अट्ठारह। उसी तरह हम लोग तीन में अगर पंद्रह ऐड करते हैं तो हमारा क्या आ जाएगा? सॉरी छः में पंद्रह ऐड किया तो ट्वेंटी वन, एक सेकेंड, छः में हम लोग ने पंद्रह ऐड किया तो ट्वेंटी वन आया। उसी तरह हम लोग तीन में हम लोग पंद्रह को ऐड कर देंगे तो हमारा क्या आ जाएगा? अट्ठारह, जो कि ऑप्शन बी में साफ साफ दिख रहा है। तो यहाँ आपने रीजनिंग के कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को डिस्कस किया जो कि आपकी एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। जो प्लेलिस्ट क्रिएट की गई उन वीडियोस को ज़रूर देखिएगा। वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करिएगा। आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। Thank you so much for watching. Thank you.